Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed 1st semester में जो पेपर है आपका शिक्षा के सामाजिक परिप्रेक्ष्य। यह पेपर कानपुर में आपका सेकंड पेपर है और वहीं लखनऊ और प्रयागराज में फर्स्ट पेपर के साथ कंबाइन है। और बाकी आप कहीं से भी देख रहे हो, भारत में शिक्षा के संवैधानिक अधिकार टॉपिक आपका मैच करेगा और डेफिनेटली ये क्लास आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। यहाँ तक चैप्टर सेवन तक हम, अ, जो है पढ़ चुके हैं। हर एक चैप्टर के लिए पूरी एक क्लास है और एक क्लास में हमने पूरे चैप्टर को डिस्कस किया है। आज भी हम चैप्टर एट को पूरा खत्म करेंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट बनी हुई है शिक्षा के सामाजिक परिप्रेक्ष्य के नाम से, उसमें सारी क्लासेस मिल जाएंगी आपको। कंटिन्यू सारी क्लासेस आप देखते रहिए। तो इसमें हम बात करेंगे, देखिए बहुत ही आसान भाषा में आप इसको समझ पाएंगे कि भारत में शिक्षा के संवैधानिक अधिकार क्या हैं और उसके बाद आगे राज्य के नीति निर्देशक तत्व क्या हैं, सिद्धांत क्या हैं, उनको समझते चलेंगे, ठीक है। एक्स्ट्रा नहीं पढ़ेंगे, कम नहीं पढ़ेंगे, जितनी आपको जरूरत है, जितना आपके लिए, अ, यूजफुल है, सिर्फ उतना ही, अ, डिस्कस किया जाता है, ठीक है। और ये हमारे जो नोट्स होते हैं, अगर आप, आपने अभी तक नहीं लिया है, चाहे आप लखनऊ से हो, प्रयागराज से हो, कानपुर में से हो, सबके लिए अलग-अलग नोट्स तैयार किए गए हैं। हमें इस नंबर पर मैसेज करके आप नोट्स की जानकारी ले सकते हैं, 9628182649। चारों पेपर की कंप्लीट पीडीएफ के लिए आपको तीन सौ रुपये फीस पे करनी होती है। नोट्स हमारे आपको Whatsapp पे मिल जाते हैं। भारत में शिक्षा के संवैधानिक आधार, constitutional basis of education in India. देखिए, शिक-, पहली बात तो ये समझिए शिक्षा क्या है। देखिए, शिक्षा संविधान का मुख्य पक्ष माना गया है कि जो शिक्षा है वह संविधान का एक मुख्य पक्ष होता है, जो देश में लोक शिक्षा के लिए विभिन्न नीतियों के, अ, क्या कहें डेवलपमेंट के लिए एक बेस प्रोवाइड कराता है, एक आधार प्रदान करता है। संविधान शब्द अंग्रेजी भाषा के कॉन्स्टिट्यूशन शब्द का हिंदी रूपांतरण है। अगर हम संविधान को अंग्रेजी में जानेंगे तो उसको कॉन्स्टिट्यूशन कहेंगे और कॉन्स्टिट्यूशन को हिंदी में संविधान कहते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन शब्द की उत्पत्ति कॉन्स्टिचर प्लेस टुगेदर से हुई है। जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन शब्द है कहाँ से आया है? ये हमारा कॉन्स्टिचर प्लेस टुगेदर से आया है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है एक सोच रखना। क्या होता है? एक सोच रखना, ठीक है। बहुत ही आसान भाषा में अगर आप पूरा क्लास को देख लेते हैं तो दोबारा आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं। किसी राष्ट्र की शासन व्यवस्था का संचालन संविधान द्वारा होता है। कोई भी राष्ट्र हो, कोई भी देश हो, वहां के कुछ नियम कानून होते हैं, ठीक है। अपना संविधान होता है जिसके तहत पूरे शासन व्यवस्था का संचालन होता है। अरे अगर छोटा सा एक कोई ग्रुप हो, कोई समुदाय हो, उसमें भी उनके अलग नियम कानून होते हैं, सबको उसके दायरे में रह करके काम करना होता है। विदाउट संविधान, बिना संविधान के शासन व्यवस्था ध्वस्त हो जाएगी।
संविधान राष्ट्र का वह मार्गदर्शक है जिसे राष्ट्र अपने लिए चुनता है। इसमें विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका जो कि राज्य के तीन अंग होते हैं और उनके अधिकार क्षेत्र का विवरण रहता है। जो हमारा संविधान है क्या रहता है इसमें? इसमें विधानपालिका, इसमें हमारी कार्यपालिका और न्यायपालिका, ये तीनों क्या हैं? ये राज्य के तीन अंग होते हैं, ठीक है। और इनके अधिकार क्षेत्र का विवरण कहाँ मिलेगा? संविधान में मिलेगा। संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन 29 अगस्त 1947 को किया गया था। संविधान के स्थायी सभापति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, इतना आपको पता भी होगा। अब हम भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर एक नजर डाल लेते हैं, क्योंकि आपसे संविधान में प्रस्तावना पूछ सकता है, ठीक है। 5 नंबर में क्वेश्चन आपके यहाँ आएगा, तो जाहिर सी बात है क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना लिखिए, preamble, preamble of Indian constitution. देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना संविधान में जुड़ा हुआ एक श्रेष्ठ आभूषण है। प्रस्तावना क्या है? एक आभूषण है। किसके साथ जुड़ा है? संविधान के साथ। क्या है संविधान की यह प्रस्तावना? हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए और उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय दिलाने के लिए तथा विचार अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा तथा राष्ट्र की एकता एवं अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर के अपने इस संविधान सभा में आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतत् द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित तथा आत्मार्पित करते हैं। ये हमारे संविधान की प्रस्तावना है। संविधान की प्रस्तावना को अगर हम एक दृष्टि में, एक नज़र में देखने का प्रयास करें तो ये स-, ये है प्रस्तावना, इंट्रोडक्शन। इसके अब देखिए यहाँ पे क्या है, राज्य की प्रकृति क्या है और भारतीय गणतंत्र के आदर्श क्या है। प्रकृति में हमारा प्रभुत्व संपन्न सत्ता, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और प्रजातांत्रिक गणराज्य आ जाएगा। वहीं पर अगर भारतीय गणतंत्र के आदर्श की बात करें तो इसमें आपका न्याय, स्वतंत्रता, समानता, भाईचारा आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा जो भारतीय संविधान है इसकी कुछ विशेषताएं हैं, विशेषताओं पर प्रकाश डालते हैं। देखिएगा, एक तो लोक प्रभुता पर आधारित संविधान है। संविधान कैसा है? लोक प्रभुता पर आधारित है।
लिखित और सर्वाधिक व्यापक संविधान है, इसमें कुछ समझाने वाली बात ही नहीं है। हमारा संविधान लिखित है, बहुत ही व्यापक है, बड़ा संविधान है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य की बात करता है, समाजवादी राज्य और धर्मनिरपेक्ष राज्य की बात करता है, कठोरता और लचीलेपन का समन्वय है। संविधान कठोर भी है, लचीला भी है, समय आने पर उसमें बदलाव किया जा सकता है। एकात्मकता की ओर झुका हुआ संघात्मक शासन है। मूल अधिकार और उन अधिकारों की व्यापकता का इसमें समावेश है। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की विवेचना की गई है, सामाजिक समानता की स्थापना की गई है और संकटकालीन प्रावधान भी इसमें कि अगर कोई संकट आता है तो उसमें क्या करना चाहिए वो भी प्रावधान इसमें शामिल है। तो ये हमारे संविधान की कुछ विशेषताएं हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा संविधान द्वारा प्रदत्त यानी प्रदान किए गए भारतीय नागरिकों के कुछ मौलिक अधिकार हैं। हमें कौन-कौन से मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? देखिए, भारतीय नागरिकों को प्राप्त छह मूल अधिकार निम्नलिखित हैं। एक तो समानता का अधिकार, जिसका वर्णन अनुच्छेद 14 से 18 में मिलता है। दूसरा छह मौलिक अधिकार हैं। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, इसका वर्णन अनुच्छेद 19 से 22 में मिलेगा। शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात अनुच्छेद 23-24 में की गई है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25-28 में, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार की बात अनुच्छेद 29 से 30 में की गई है और संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है वो अनुच्छेद 32 में इसकी बात की गई है। अब हम एक एक अधिकार, मूल अधिकार को समझते हैं। देखिएगा, समानता का अधिकार, पहला हमारा जो अधिकार है वो क्या है? समानता का अधिकार, राइट टू इक्वेलिटी। भारतीय समाज में व्याप्त असमानताओं को मिटाने के लिए संविधान निर्माताओं ने समानता के अधिकार को प्रथम स्थान प्रदान किया। समानता के अधिकार को प्रथम स्थान प्राप्त किया कि ये जो समानता का अधिकार है ये प्रथम है। इसमें क्या है, एक तो कानून के समक्ष समानता का अधिकार सबको बराबर है, कानून सबके लिए समान है, कानून अमीरी गरीबी नहीं देखता, कानून जो है आ, क्या कहते हैं, मतलब कोई भेदभाव नहीं करता। धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध किया गया है। ठीक है, अनुच्छेद 15 में ये बात कही गई है। सरकारी पदों की प्राप्ति के लिए अवसर की समानता है, अनुच्छेद 16 में ये बात कही गई है। अस्पृश्यता का निषेध अनुच्छेद 17 में किया गया है और उपाधियों का अंत अनुच्छेद 18 में किया गया है। तो ये हम सबके लिए समानता का अधिकार है। दूसरी बात, जो स्वतंत्रता का अधिकार है, किस किस चीज के लिए हमें स्वतंत्रता है समझते हैं। संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित स्वतंत्रताएं प्रदान की गई हैं। कौन कौन सी? पहली, समुदाय और संघ निर्माण की स्वतंत्रता आपको है, अनुच्छेद 18 में इसकी बात की गई है। भारत राज्य क्षेत्र में अबाध भ्रमण की स्वतंत्रता है, आप पूरे भारत में किसी भी राज्य में बिना बाधा के भ्रमण कर सकते हैं, घूम सकते हैं, अनुच्छेद 19 में ये बात कही गई है।
अपराध की दोष सिद्धि के विषय में संरक्षण है, अनुच्छेद 20। व्यक्तिगत स्वतंत्रता और जीवन की सुरक्षा का आपको अपना अधिकार है, अनुच्छेद 21। बंदीकरण की अवस्था में संरक्षण का भी आपको अधिकार है, अनुच्छेद 22 में ये बात कही गई है। तो ये कुछ स्वतंत्रता के अधिकार हैं, राइट टू फ्रीडम की बात हुई है। अब शोषण के विरुद्ध क्या अधिकार है देखिएगा, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। संविधान में किसी भी व्यक्ति के किसी भी रूप में शोषण की मनाही की गई, आप किसी भी रूप में किसी भी व्यक्ति का शोषण नहीं कर सकते। मनुष्यों का क्रय विक्रय और बेगार पर रोक लगाया गया है, आप किसी से बेगार नहीं करवा सकते, जबरदस्ती किसी से काम नहीं करवा सकते, ठीक है। अनुच्छेद 23 में यह बात कही गई है। 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखानों, खानों तथा अन्य खतरनाक कामों में नौकरी पर रखने पर निषेध किया गया है कि आप 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखाने में काम नहीं करवा सकते, खतरनाक काम आप उनसे नहीं करवा सकते, ठीक है, ऐसा निषेध माना गया है। दूसरा, चौथा नंबर हमारा जो अधिकार है वो हमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार देता है, right to freedom of religion. Bharat एक पंथ निरपेक्ष राज्य है। क्या भारत एक पंथ निरपेक्ष राज्य है? भारतीय संविधान में भारत के सभी नागरिकों को धर्म की स्वतंत्रता प्रदान की गई है। नंबर एक तो अंतःकरण की स्वतंत्रता है, अनुच्छेद 25 में ये बात कही गई है। धार्मिक मामलों का प्रबंध करने की स्वतंत्रता, आप अपने धार्मिक मामलों का प्रबंध कर सकते हैं, आपको पूरी छूट है, पूरी स्वतंत्रता आपको मिलती है। धार्मिक व्यय के लिए निश्चित धन पर की गई अदायगी से छूट मिलती है। शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा प्राप्त करने या न प्राप्त करने की आपको पूरी स्वतंत्रता है, आप चाहें धार्मिक शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं, ना चाहें तो ना कर नहीं कर सकते हैं, इसमें आप पर कोई प्रतिबंध नहीं है। अनुच्छेद 28 में ये बात कही गई है। जो 5 नंबर हमारा अधिकार है संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, इसमें कहा गया है संविधान में प्रत्येक संप्रदाय को अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति बनाए रखने का अधिकार होगा। आप अपनी भाषा को बनाए रख सकते हैं, आपकी लिपि, आपकी संस्कृति को आपको पूरा जो है उसको बनाए रखने का पूरा अधिकार है और इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए वे शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और उनका संचालन भी कर सकते हैं। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, यह अधिकार सभी नागरिकों को छूट देता है। क्या छूट देता है कि वे अपने अधिकारों के संरक्षण के लिए, अपने अधिकारों को बचाने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के पास जा सकते हैं। आपके पास अधिकार है कि अगर आपके अधिकार कोई छीन रहा है, आपका कोई शोषण कर रहा है, आपसे कोई बेगारी करवा रहा है, तो आप सर्वोच्च न्यायालय के पास अपने अधिकारों की सुरक्षा के लिए जा सकते हैं और अपने अधिकारों को लागू करने की मांग रख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, नागरिकों को संविधान के द्वारा जो मूल अधिकार प्रदान किए गए हैं, कौन-कौन से, हमारा समानता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है, शोषण के विरुद्ध अधिकार है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, संस्कृति शिक्षा संबंधी अधिकार है और संवैधानिक उपचारों का भी अधिकार हमको प्राप्त है। ठीक है, ये बात हो गई। अब राज्य के नीति निर्देशक जो सिद्धांत हैं, जो तत्व हैं, उनको समझ लेते हैं।
देखिए, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का अर्थ क्या है? नीति निदेशक तत्व वे आदर्श हैं, नीति निदेशक तत्व वे आदर्श हैं जो राज्य को जनता की भलाई के लिए तथा देश में सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करने के लिए राज्य को काम करने की दृष्टि से प्रेरणा देते हैं। नीति निर्देशक तत्व क्या होते हैं? नीति निर्देशक तत्व वे आदर्श होते हैं जो किसी भी राज्य को जनता की भलाई करने के लिए, जनता की भलाई करने के लिए, देश में सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करने के लिए राज्य को काम करने की दृष्टि से प्रेरणा देने का काम करते हैं। जैसा कि एल जे खेड़ेकर ने कहा है, सिद्धांत वे आदर्श हैं जिनकी पूर्ति का सरकार प्रयत्न करती है। वहीं पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का कहना है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का उद्देश्य जनता के कल्याण को बढ़ावा देने वाली, क्या जनता के कल्याण को बढ़ावा देने वाली सामाजिक व्यवस्था का निर्माण करना है। ऐसी सामाजिक व्यवस्था जो जनता के कल्याण को बढ़ावा दे, जनता का कल्याण हो, जनता की भलाई हो। संविधान में अनुच्छेद सैंतीस से इक्यावन तक नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किया गया है। आर्थिक न्याय उपलब्ध कराने वाले नीति निर्देशक तत्वों को समझते हैं। पुरुष और स्त्री सभी नागरिकों को समान रूप से जीविका के पर्याप्त साधन प्राप्त करने का अधिकार है, चाहे आप पुरुष हो या स्त्री हो, आपको समान रूप से जीविका कमाने के पर्याप्त साधन प्राप्त करने का आपका पूरा अधिकार है। ठीक है, उसमें आप पर कोई प्रतिबंध नहीं है कि आप जो है स्त्री हैं या आप पुरुष हैं, आप ये नहीं कर सकते, आप वो काम नहीं कर सकते। आपको अपनी जीविका कमाने के लिए आप कोई भी साधन प्राप्त करना चाहें, आपको अधिकार है। समुदाय के भौतिक संसाधनों का स्वामित्व और नियंत्रण इस प्रकार विभाजित हो जिससे कि सर्वोत्तम सामूहिक हित हो पाए। आर्थिक व्यवस्था इस प्रकार गतिशील होनी चाहिए जिससे धन और उत्पादन के साधनों का जनसाधारण के लिए अहितकारी संकेंद्रण ना हो, ऐसा ना हो जिसमें व्यक्ति का हित ना हो, जन, जन साधारण यानी कि लोगों का उसमें अहित हो जाए। पुरुषों और स्त्रियों तथा आवश्यक बालकों का दुरुपयोग न किया जाए। पुरुषों और स्त्रियों या फिर आवश्यक बालकों का दुरुपयोग ना हो तथा आवश्यकता के कारण विवश होकर के नागरिकों को ऐसा कार्य न करना पड़े जो उनकी आयु और शक्ति के प्रतिकूल हो। पुरुष और स्त्रियां दोनों को समान कार्य करने के लिए समान वेतन की प्राप्ति भी होनी चाहिए। ये नहीं कि स्त्री है तो वेतन कम, पुरुष है तो वेतन, वेतन ज़्यादा, ऐसा नहीं होना चाहिए। सामाजिक, सामान्य जनता को सामाजिक न्याय उपलब्ध कराने वाले नीति निर्देशक कौन-कौन से हैं, समझते हैं।
राज्य जनता के दुर्बल वर्गों, विशेषकर अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों की शिक्षा और धन संबंधी हितों की विशेष सावधानी से अभिवृद्धि करेगा। राज्य समाज के अनेक वर्गों के बीच प्रतिष्ठा, अवसरों और सुविधाओं की असमानता को खत्म करने का भी प्रयास करेगा कि जो जो अनेक वर्ग हैं जिनके बीच में प्रतिष्ठा, अवसर, सुविधाओं की जो असमानता है के बीच में, उसको खत्म करने का प्रयास करेगा। राज्य सभी बालकों को 14 वर्ष की आयु पूरे करने तक निःशुल्क बिना कोई धन लिए और अनिवार्य शिक्षा देने के लिए प्रावधान करने का भी प्रयास करेगा। राज्य भारत के समस्त नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त करने का भी प्रयास करेगा। ये हमारे सामान्य जनता को सामाजिक न्याय उपलब्ध कराने वाले कुछ नीति निर्देशक तत्व हैं। राज्य की लोक सेवाओं में न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने के लिए राज्य सरकार प्रयास करेगा। ठीक है, अब इसके बाद हम समझते हैं शिक्षा और संविधान में क्या संबंध है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझिएगा इसको। देखिएगा, शिक्षा तथा संविधान में क्या संबंध है। संवैधानिक व्यवस्था के मौलिक प्रावधानों, अधिकारों और उत्तरदायित्वों की दृष्टि तथा अर्थ को शिक्षा गहराई से प्रभावित करती है। संवैधानिक व्यवस्था के जितने भी मौलिक प्रावधान हैं, अधिकार हैं या जो भी उत्तरदायित्व हैं, ठीक है, उनकी दृष्टि और अर्थ को शिक्षा क्या करती है, गहराई से समझने का प्रयास करती है, उनको प्रभावित भी करती है। हम किसे और कैसे तथा किस विषय वस्तु और किस रूप में शिक्षा प्रदान करें, इस पर संविधान का समान रूप से महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। आगे देखिएगा, समझते हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, आरटीई एक्ट 2009 के संदर्भ में हम लोक शिक्षा तथा संविधान के बीच संबंध को देख सकते हैं। अनिवार्य शिक्षा बच्चों तथा उनके अभिभावकों को यह सुनिश्चित करती है कि वे संवैधानिक वचन बद्धता को पूर्ण करने के लिए कार्य के लिए राज्य से चुनौतीपूर्ण अंतःक्रिया भी कर पाएंगे। शिक्षा में कोई भी नीति एवं अभ्यास संवैधानिक अनुरीक्षण तथा संवैधानिक शर्तों के रूप में निर्धारित स्वीकार्यता मानकों से संबंधित विषय है। नीतियों का चयन और निर्माण यह प्रतिबिंबित करता है कि हम क्या हैं और एक राष्ट्र में क्या होना चाहते हैं। ये हमारा शिक्षा और संविधान जो दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं। शिक्षा से क्या-क्या संबंधित धाराएं हैं हमारे संविधान में, हम उनको समझते हैं। उसके बाद मूल कर्तव्यों को समझेंगे। चलिए, देखिए, शिक्षा से संबंधित धाराएं, आर्टिकल्स रिलेटेड टू एजुकेशन। भारतीय संविधान में ऐसी अनेक महत्वपूर्ण धाराएं एवं उपबंध हैं जिनका प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से शिक्षा से संबंध है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, लेकिन संबंध है। जैसे पहला है शिक्षा का अधिकार। राज्य छः वर्ष से चौदह वर्ष की आयु वाले बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने की ऐसी रीति में जो राज्य विधि द्वारा अवधारित करे उपलब्ध करेगा। यानी छः वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है। पहले यह धारा 45 में थी और 2002 में इसमें संशोधन किया गया। छोटे बच्चों की देखभाल और शिक्षा की बात की गई है। धारा धारा 45 राज्य प्रारंभिक अवस्था में बच्चों की देखभाल और शिक्षा के लिए उपबंध करने का प्रयास करेगा। अभिभावकों के क्या कर्तव्य हैं? धारा इक्यावन ए में क्या कहा गया है? अभिभावक और संरक्षक का कर्तव्य होगा कि वह छह वर्ष से चौदह वर्ष के बीच आयु वाले बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान करेगा। ठीक है, धारा जो अट्ठाईस दो है उसमें क्या कहा गया है? यदि संस्था किसी ऐसे ट्रस्ट द्वारा संचालित है, उसको कोई भी संस्था अगर उसको कोई ऐसा ट्रस्ट संचालित कर रहा है जिसके प्रावधानों के अनुसार धार्मिक शिक्षा देने की बाध्यता हो, जो धार्मिक शिक्षा देने पर बाध्य करता है और वो राज्य द्वारा संचालित की जाती है, तो ऐसी संस्था को धारा अट्ठाईस एक के प्रावधानों की अनिवार्यता से मुक्त रखा जाएगा। धारा अट्ठाईस तीन में कहा गया है व्यक्ति की स्वीकृति के बिना जबरदस्ती धार्मिक शिक्षा पर पाबंद लगाती है। धारा उनतीस एक भारत के राज्य क्षेत्र अथवा उसके किसी भाग के निवासियों के किसी विभाग को अपनी विशेष भाषा, लिपि या संस्कृति बनाए रखने का भी अधिकार होगा। उनतीस दो में कहा गया है राज्य द्वारा पोषित या राज्य निधि से सहायता प्राप्त करने वाली किसी संस्था में किसी नागरिक को धर्म, प्रजाति, जाति, भाषा या उनमें से किसी एक के आधार पर प्रवेश देने से नहीं रोका जाएगा। यानी कि उसके प्रवेश में उसका धर्म, उसकी जाति, प्रजाति, भाषा, ये सब बाधाएं नहीं बनेंगी। धारा थर्टी तीस में कहा गया है धर्म या भाषा पर आधारित सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार भी होगा। अब हम समझते हैं कि हमारे मूल कर्तव्य क्या है। ठीक है, चलिए हमारे भारतीय संविधान में आ, क्या मूल कर्तव्य है। वर्ष 2002 में छियासीवें संविधान संशोधन के बाद मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी हो गई? ग्यारह, जो इस प्रकार है। क्या? पहली तो यह है कि संविधान का पालन और उसके आदर्शों, संस्थाओं और राष्ट्रीय प्रतीकों का सम्मान करना हमारा मूल कर्तव्य है। राष्ट्रीय आंदोलन के प्रेरक आदर्शों का पालन करना भी हमारा कर्तव्य है। भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करना हमारा मूल कर्तव्य है। देश की रक्षा और राष्ट्र की सेवा भी हमारा कर्तव्य है।
भारत के लोगों में समरसता। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि अब हम, अब जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है, हम ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस अपलोड करेंगे। कई बार आपको नोटिफिकेशन नहीं जाता है तो उसके लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ मैं सारी वीडियो शेयर कर दूंगा। आपको यूट्यूब पे नोटिफिकेशन मिले या ना मिले, टेलीग्राम से वीडियोस मिलती रहेंगी। अदरवाइज अगर नोटिफिकेशन नहीं जाता है तो आपसे क्लास मिस हो जाती है। ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज्वाइन कर लीजिए। भारत के लोगों में समरसता और भ्रातृत्व की भावना का विकास, यानी भ्रातृत्व भाईचारे की भावना का विकास, है ना, राष्ट्र की समन्वित संस्कृति की गौरवशाली परंपरा की रक्षा, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन का विकास हमारा क्या है, कर्तव्य है। ठीक है, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है और सभी प्राणियों के प्रति दया भाव रखना भी हमारा कर्तव्य है। सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा और हिंसा से दूर रहना हमारा कर्तव्य है। व्यक्तिगत और सामूहिक उत्कर्ष का प्रयास प्रत्येक बच्चे के अभिभावकों का कर्तव्य है कि अपने छह से चौदह वर्ष के बच्चों की रक्षा के लिए उपयुक्त माहौल तैयार कराएं। प्यारे दोस्तों, हमारे नोट्स अगर आपने अभी तक नहीं लिए हैं तो इस नंबर पर मैसेज करके नोट्स ले सकते हैं, जिससे आप कम समय में बेहतर तैयारी कर पाएँ। क्लास आज की कैसी रही आप बताइएगा कमेंट करके ज़रूर, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास बहुत जल्दी आएगी।